आज हम बात करने जा रहे हैं, <clears throat> दिख रहा होगा ने क्या लिखा है, fraction आप जानते हैं, यानी it is the part of whole number. अगर हम कहें कि what is fraction, तो आप कहेंगे it is a part of whole number. Part of केवल होल बोल दें या होल नंबर बोल दें, ठीक है। मतलब किसी नंबर के कितने टुकड़े इक्वल पार्ट आप कर रहे हो वो उसका fraction होता है। आप जरा कैमरे को ऐसे करिए, आप बहुत नीचे है आपका चेहरा, सेंटर पे लाइए, बस, हाँ, बस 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 बस, ठीक है, ठीक है। <clears throat> किसी fraction के कितने टुकड़े आप कर रहे हैं, किसी नंबर के, fraction ने कहिए, किसी नंबर के कितने टुकड़े कर रहे हैं, वो उसका जो पार्ट है उसको fraction कहते हैं। जैसे मैं आपसे कर कह दूं कि वन बाई फोर, तो इसका मतलब क्या होता है, यानी एक चीज़ को आपने चार टुकड़ों में बांटा हुआ है, तो हम कहेंगे that is the one fourth part, ठीक है। छः में बांटेंगे तो वन सिक्स पार्ट। तो अगर मैं आपसे कहूँ कि मान लिया वन बाई सिक्स हमने किया, तो आप कहेंगे भाई एक कोई चीज़ है, अब मैं एक शेप ले लेता हूँ और आपने इसके छः इक्वल टुकड़े किए हैं ना, एक दो तीन चार पाँच छः, छः आपने इक्वल टुकड़े किए हैं। अब इक्वल थोड़ा बहुत मेजरमेंट में यहाँ कम ज़्यादा हो सकता है, अलग की बात है, ठीक है। अब मैं अगर कहूँ कि shade four six, shade four six part, तो इसका मतलब क्या होता है, लैंग्वेज के हिसाब से क्या होता है कि छः पार्ट किए हैं पहले, और इसका मतलब होता है four of, four out of six, इसका मतलब ये होता है फोर आउट ऑफ सिक्स, यानी कि फोर बाई सिक्स, यानी कि छः में से चार पार्ट, वन टू थ्री फोर, इतने पार्ट आपको शेड करने हैं। समझ में आई बात? ये दोनों एम्प्टी छोड़ देने हैं, ये अनशेडेड रह जाएंगे। तो fraction का मतलब समझ में आ गया, fraction क्या होते हैं। तो अगर आपसे कोई डेफिनेशन पूछे कि what is the definition of fraction, तो आप कहेंगे fraction is the part of whole number. किसी होल नंबर का पार्ट होता है कि किस, किसी होल थिंग, मान लीजिए कोई एक रॉड आपको दे दी गई और आपने, हमने आपसे कहा फाइंड इट्स वन सिक्स पार्ट, तो आपको उस रॉड के कितने टुकड़े करने पड़ेंगे, सिक्स करने पड़ेंगे, और एक जो टुकड़ा होगा that will be one by six. अगर मैं टू सिक्स कहता हूँ तो छः में से दो, थ्री सिक्स, छः में से थ्री, ठीक है। ये तो ये हो गया जाकर के। अब fraction कितने टाइप के होते हैं देखिए, थोड़ा लैंग्वेज लिखते जाइएगा क्योंकि टेक्निकल चीज़ है ये, कंफ्यूजन बहुत क्रिएट करती है बड़े क्लासेस में भी लोगों को। टाइप्स ऑफ fraction, Types of fraction. <clears throat> देखिए जब हमने fraction लिखा था तो इसमें आपको एक तो न्यूमरेटर दिखा होगा और एक डिनोमिनेटर दिखा हुआ है, ठीक है। पहला है आपका proper fraction, proper fraction. हाँ अभी हम बता रहे हैं, देखो proper fraction में हाँ numerator is less than denominator, मतलब यहाँ पर जो न्यूमरेटर होता है is less than denominator. यानी जैसे मैं आपसे कहूँ टू बाई थ्री तो it is a proper fraction, या मैं आपसे कहूँ फाइव बाई सिक्स तो it is a proper fraction. दूसरा क्या बताया गया, improper fraction, improper fraction यानी यहाँ जो न्यूमरेटर होता है बड़े ऊपर वाली चीज is greater than denominator. यानी मैं इसी को अगर यही एग्जाम्पल ऊपर वाले ले लेता हूँ, उलट देता हूँ, थ्री बाई टू और सिक्स बाई फाइव, और न कहें एंड कहें, and five six by five, ये सब improper fraction के एग्जाम्पल्स हैं। अच्छा देखिए improper की स्पेलिंग बड़ी है, proper की स्पेलिंग छोटी है, तो improper का नंबर ऊपर वाला बड़ा होता है, proper का छोटा होता है, याद करने के लिए। वैसे तो आप याद ही रखिएगा। अगला है mixed fraction. Mixed fraction, mixed fraction में क्या होता है, हाँ improper से बनता है, यानी ये sum of whole number and proper fraction, whole number और proper fraction को मिला करके improper fraction बन-, बनता है, ठीक है। जैसे मैं आपसे कह दूं seven whole number one by two, तो seven is a whole number and one by two is the proper fraction. इसको हम चाहें तो सेवन को अलग लिख सकते हैं, वन बाई टू को अलग लिख सकते हैं, ये भी तरीका इसका लिखने का हो सकता है, ठीक है। अच्छा बनता कैसे है, इसमें होता क्या है कि मैं, मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ। अगर हम थ्री बाई टू कर दें तो ये improper है या proper है? <clears throat> Improper है। तो इसको मिक्स fraction में कन्वर्ट करने का तरीका क्या है, हाँ, थ्री को टू से डिवाइड करते हैं तो टू वन ज़ा टू, वन, वन होल नंबर हो गया और वन बाई टू fraction हो गया, यानी इसको हम वन होल नंबर वन बाई टू लिखते हैं। तो यानी कि improper fraction को mixed fraction लिखा जा सकता है। यानी अगर आपसे कहा जाए कि mixed fraction एक्चुअली में proper fraction है या improper, तो आप क्या कहेंगे? improper fraction है। तो कन्वर्ट करना समझ में आ गया कैसे proper improper में कन्वर्ट करते हैं। क्या तरीका होता है? पहले इसका इसका मल्टीप्लाई होता है, जो नंबर आया था उसको इसमें ऐड किया जाता है, ठीक है। जब मैं अगर कहूँ कि numerator indicate the number of equal parts in which something is divided, numerator क्या बताता है? नंबर, हाँ लिए गए। जैसे इन्होंने कहा कि न्यूमरेटर इंडिकेट करता है कि किसी नंबर को कितने में डिवाइड किया गया है, जी नहीं, वो कौन इंडिकेट करता है? डिनोमिनेटर डिसाइड करता है कि किसी नंबर को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, और न्यूमरेटर ये बताता है कि उस डिवाइडेड पार्ट का कौन सा पार्ट हमको लेना है। अब मैं अगर कहूँ थ्री बाई टू तो आप क्या कहेंगे कि किसी नंबर को, किसी नंबर को टू पार्ट में डिवाइड किया गया और वन उससे थ्री लेना है, नहीं हो सकता ना। तो उसमें से होल नंबर वाला पार्ट हम अलग कर देते हैं जो पूरा का पूरा हमको लेना है वन, और जो बचेगा वन बाई टू उसको डिवाइड करना है, ठीक है। तो ये improper fraction होता है। इसके बाद हम कैसे कहेंगे कि दो fraction इक्विवेलेंट है? देखिए दो fraction इक्वल करने का तरीका क्या होता है, देखिए अगला लिखिए इक्विवेलेंट Fractions. इक्विवेलेंट नहीं, आप नहीं दिख रहा है, और हाँ आप अब अब दिख रहा है, हैं? कनेक्शन कौन सा आप लोग यूज करते हो? वाईफाई तो हम भी यूज करते हैं, क्योंकि किस कंपनी का? अच्छा अच्छा अच्छा, एयरटेल तो ठीक देता है वैसे। अब बताइए इक्विवेलेंट fraction का मतलब क्या होता है?
हाँ, मतलब मैं आपसे कहूँ कि छः में से तीन पार्ट शेड करिए, या मैं आपसे कहूँ कि one, one by two shade करिए, बात वही हुई जाकर के, ठीक है। तो इक्विवेलेंट fraction का मतलब होता है कोई भी fraction मान लिया थ्री बाई टू दिया हुआ है, तो आप न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हो या ऐड सॉरी डिवाइड कर सकते हो। यानी अगर मैं थ्री में से फाइव से मल्टीप्लाई कर दूं और टू में से फाइव से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा नंबर बन जाएगा फिफ्टीन अपॉन टेन, तो ये टू थ्री बाई टू के इक्विवेलेंट कहलाएगा। तो इक्विवेलेंट fraction समझ में आ गया क्या होता है, क्या कह सकते हैं कि यानी कि कोई fraction अगर वो इक्वल है लोएस्ट टर्म में इक्वेट करने के बाद लिखिएगा such fraction which are equal when reduced to their lowest term, such ना लिखिएगा, fractions which are equal, क्योंकि मैं एग्जांपल नहीं दे रहा हूं ना अभी, fractions which are equal when reduced, when reduced to their lowest term, reduced to their lowest term terms are called equivalent fractions, ठीक है। And if they are not equal then they are known as non equivalent fraction. And लिखिए, and if they are not equal then they are called non equivalent fraction, non equivalent fraction. यानी कि मैं किसी fraction को इक्विवेलेंट कैसे मानूं, तो ये कह रहे हैं भाई ऐसा करो कि fractions को उनके लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट कर दो। लोएस्ट टर्म क्या होता है कि किसी fraction को आप जिन, जिस कॉमन नंबर से दोनों डिवाइड हो सकते हैं उस कॉमन नंबर से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है, तो fraction अपने आप लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। तो उस अगर दोनों इक्वल आते हैं तो हम कहेंगे दोनों इक्वलेंट, इक्वलेंट हैं, इक्वल नहीं हमने बोला, एक अच्छी बात है। तो अभी हमने कहा, क्या कहा कि भाई इक्वलेंट fraction कैसे आप चेक करेंगे, दो fractions हम आपको देते हैं, आप उसके, उसको लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट कर लीजिएगा, और अगर दोनों को लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट करने के बाद में दोनों की वैल्यू सेम आती है तो we can say they are equivalent, नहीं आती है तो दे आर नॉट इक्वल, ठीक है। चेक कैसे करेंगे, देखो चेक करने का एक और बढ़िया सा तरीका होता है। अब आप कहेंगे कहाँ से कट करें, ज़रा समझने की कोशिश करिए, सावधान। अगर मैं fraction इस, इसमें ऊपर हेडिंग डाली है to check whether two fractions are equivalent, to check whether the two fractions are equivalent, to check whether two fractions are equivalent, two fractions are equivalent. कैसे चेक करें, देखिए ज़रा समझने की कोशिश करिएगा। मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, मैं कहता हूँ थ्री अपान टू और आप कहते हैं सिक्स अपान फोर, दोनों इक्वल हैं कि नहीं है, कैसे चेक किया जाए? हम लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट नहीं करना चाहते, लेकिन चेक करना चाहते हैं। जरा सेंटर पे आप आइए, बहुत नीचे आप चले गए कैमरे से। हाँ देखिए ध्यान से, इसको चेक कैसे किया जाए जरा समझिएगा, तरीका समझिएगा। मैं दो fraction लेता हूं, A upon B is equal to C upon D. तो एक तो तरीका हमको दिख रहा है कि मैं इसको कॉमन उसे काट देता हूं, तो ये भी थ्री अपान टू लिखा है, ये भी थ्री अपान टू लिखा है, तो हम कह सकते हैं बोथ आर इक्वल, सही कहा हमने। दूसरा तरीका देखिए ध्यान से, अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो ए का किससे मल्टीप्लाई होगा, डी से, आता है ना क्रॉस मल्टीप्लाई करना। तो ए का मल्टीप्लाई मैं डी से कर देता हूं और बी का मल्टीप्लाई मैं सी से कर देता हूं। अगर ये दोनों इक्वल आते हैं तो दे बोथ आर इक्वलेंट. समझ में आई बात? तो इक्वलेंट करने का तरीका सिंपल सा है। मैं अगर इस क्वेश्चन की बात करूं, मैं एग्जाम्पल के तौर पर हमसे कहा गया three upon two and six upon four, they are equivalent are not. तो थ्री का किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फोर से। तो हम पहले थ्री का मल्टीप्लाई फोर से करेंगे, क्या वैल्यू आ गई है ट्वेल्व। फिर टू का मल्टीप्लाई सिक्स से करेंगे, क्या वैल्यू आ गई है ट्वेल्व। तो आप लिखेंगे कि as three upon sorry three into four is equal to two into six, so three upon two and six upon four are equivalent. तो ये इक्विवेलेंट है। समझ में आई बात? तो इक्विवेलेंट करने का तरीका, एक तो लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट कर लीजिएगा। अब आप कहेंगे साहब हम हम डिवाइड नहीं करना चाहते हैं, मल्टीप्लाई करना चाहते हैं, कर लीजिए मल्टीप्लाई, लेकिन कोशिश हम करते हैं लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट करने की। ठीक है, नोट करिए इसको। ये तरीका होता है चेक करने का। उसका कारण हम बता दें आपको, लिखिए फिर हम बात करते हैं। देखिए अब मैं आपको एक लिखिए fraction लिखिए टू अपान थ्री, लिखिए गिवन fraction है two upon three, write the four equivalent fraction to two upon three, write four equivalent fractions of two upon three.
बाय मल्टीप्लिकेशन। कहते हैं मल्टीप्लिकेशन मेथड से आप इसके चार इक्विवेलेंट fraction निकालिए। मैं एक एग्जांपल देता हूं कि एक fraction है टू अपान थ्री और मल्टीप्लिकेशन मेथड से इस fraction के इक्विवेलेंट चार fraction आपको लिखने हैं। कैसे लिखेंगे आप? देखिए, हमने टू अपान थ्री लिखा है, इसके, इसके इक्विवेलेंट कैसे आप करेंगे? तो सोचना ना, हमने ये नहीं कहा, हमने कहा इसके इक्विवेलेंट बताओ। तो आप कहेंगे ऐसा करते हैं कि टू अपान थ्री है ना, ऊपर नीचे हम टू से मल्टीप्लाई कर दें तो ये इक्विवेलेंट होगा नहीं होगा? सेम नंबर से मल्टीप्लाई आप कर सकते हो भाई। अगर देखो तो टू टू कैंसिल हो जाएगा ना, अगर आप देखिए तो टू टू कैंसिल हो जाएगा ना। अच्छा, आप कहेंगे चाहें तो हम टू अपान थ्री है, ऊपर नीचे थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तब भी काम चल जाएगा। आप कहेंगे ये टू अपान थ्री है, ऊपर नीचे फोर से मल्टीप्लाई कर दें तब भी चलेगा। और आप कहेंगे टू अपान थ्री है, ऊपर नीचे फाइव से मल्टीप्लाई कर दें तब भी चलेगा। यानी कि हम फोर अपान सिक्स लिखें, हम सिक्स अपान नाइन लिखें, हम एट अपान ट्वेल्व लिखें, हम टेन अपान फिफ्टीन लिखें, they are all equivalent to two upon three. तो इस प्रकार से हम टू अपान थ्री के इक्विवेलेंट fraction निकाल सकते हैं। बड़े क्लास में आप जाएंगे तो आपसे कहा जाएगा कि टू अपान थ्री और फाइव अपान फोर के बीच में पचास fraction बताओ। अब पचास नंबर कहाँ तक हम कैलकुलेट करेंगे? तो यही तरीका होता है, ठीक है। तो ये कह दिया है कि मल्टीप्लिकेशन मेथड से बताइएगा, ठीक। इसको नोट करिए। क्वेश्चन था find the equivalent fraction to two upon three. अच्छा, अब जैसे मैं आपसे कह दूं, एक क्वेश्चन लिखिएगा, write the fraction equivalent to five upon eight, write the fraction equivalent to five upon eight with numerator forty. हमने आपसे कहा, एक एग्जाम्पल दिया, फाइव अपान एट के इक्विवेलेंट बताना है और बता दिया आपसे कि भाई न्यूमरेटर उसका फोर्टी होना चाहिए। मैंने बता दिया फोर्टी होना ही चाहिए, तो क्या करेंगे आप फोर्टी लाने के लिए?
हाँ, 8 को मैं 5 को मल्टीप्लाई करूंगा 8 से, क्यों? क्योंकि मुझको न्यूमरेटर 40 चाहिए। अब चूंकि हमने ऊपर 40 से मल-, ए, 8 से मल्टीप्लाई किया है और होना इसके इक्वल चाहिए, तो जो एक्शन आप न्यूमरेटर के साथ करते हैं सेम एक्शन आपको डिनोमिनेटर के साथ करना पड़ेगा। तो यहाँ भी 8 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, कितना आएगा? 40 अपान 64। चूँकि यहाँ पर शर्त लगा दी उन्होंने कि हमारा न्यूमरेटर 40 ही होना चाहिए, ठीक है। सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना आता है, सिम-, सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना आता है आपको किसी भी fraction को। जैसे आपका ये होता, हम कहते हैं write in the simplest form, तो आप कॉमन फैक्टर दोनों को काट, काट देते तो फाइव अपॉन एट आ जाता, ठीक है। अच्छा, अब जरा लिखिएगा twenty eight upon three, convert twenty eight upon three into mix fraction, convert twenty eight upon three into mixed fraction. देखो कन्वर्ट तो करना ही है, इनके नेमिंग जो है वो याद करने हैं आपको। <clears throat> इसको mix nine whole number one by three पूरा बोलेंगे आप, ठीक है। अच्छा, अब कुछ नंबर आपको दिए जा रहे हैं, six by five comma one by five comma three by five comma four by five. हाँ, मैं, मैं लिख रहा हूँ, मैं लिख रहा हूँ six one three four, six one three four, six by five, one by five, three by five, four by five. क्या इसमें कोई इक्विवेलेंट fraction है? क्या इसमें कोई इक्विवेलेंट fraction है? कोई इक्विवेलेंट fraction नहीं है, ठीक है। इसमें बड़ा कौन है? सिक्स बाई। तरीका क्या होता है, कैसे चेक करते हैं कि कोई, कैसे चेक करते हैं कि कोई fraction बड़ा है कौन छोटा है?
हाँ, डिनोमिनेटर को हम सेम कर देते हैं कोशिश करके, और न्यूमरेटर जिसका बड़ा होता है नंबर बड़ा होता है, ठीक है। अच्छा, अब ये तो हो गया कि fractions कैसे जो है हम पहचानते हैं, कौन बड़ा कौन छोटा, ठीक है। proper fraction क्या होता है, improper क्या होता है। अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, कॉपी बनाते जाना, जो बढ़ाते जाए उससे नोट करते रहिएगा और थोड़ा सा मेमोराइज करते रहिएगा, ठीक है। अब आते हैं like fraction and unlike fraction. तो लिखिएगा लाइक fraction, अगला है लाइक fraction, लाइक fraction और दूसरा है अनलाइक fraction. अब ये ना कहिएगा जो fraction हमको पसंद हो वो लाइक fraction होता है, ठीक है। देखिए जिनके डिनोमिनेटर सेम होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, लाइक fraction, ठीक है। तो लिखिएगा the fraction whose denominators are equal, whose denominators are equal, जिसके डिनोमिनेटर इक्वल होते हैं उन्हें लाइक fraction कहते हैं। और इसमें क्या होता है अनलाइक में, whose denominator are not equal या अनलाइक, not equal, ये अनलाइक fraction होते हैं। देखिए चूंकि fraction को अरेंज करना ये कौन डिसाइड करता है, fraction कौन बड़ा है कौन छोटा है कौन डिसाइड करता है, वो डिसाइड करता है डिनोमिनेटर। क्यों? क्योंकि डिनोमिनेटर डिसाइड करता है कि आपने किसी चीज़ को कितने टुकड़े किए। नहीं समझ में बात? अनलाइक लाइक का मतलब यहाँ ये कहना चाहते हैं ये कि आपने किसी चीज़ के, अगर मैं वन बाई फाइव कर रहा हूँ, फोर बाई फाइव कर रहा हूँ, सिक्स बाई फाइव कर रहा हूँ, तो एक्चुअली में सिक्स बाई फाइव क्या बता रहा है, सॉरी उल्टा बोल गया, वन बाई फाइव करा, टू बाई फाइव करा, थ्री बाई फाइव करा, इनको लाइक fraction, सॉरी लाइक, हाँ लाइक fraction क्यों कहा गया? अगर मैं वन बाई फाइव, अगर मैं वन बाई फाइव कर रहा हूँ, वन बाई फाइव कर रहा हूँ, टू बाई फाइव कर रहा हूँ, थ्री बाई फाइव कर रहा हूँ, तो इसको लाइक fraction क्यों कहा गया भाई? क्योंकि हमने हर एक होल, होल को कितने टुकड़े किए हैं, लाइक टुकड़े किए हैं, एक जैसे टुकड़े किए हैं। हमने इसके भी पांच टुकड़े किए, इसके भी पांच किए, इसके भी पांच किए। और ऊपर क्या डिसाइड करता है वो कि हम उन पांच टुकड़ों में से कितने टुकड़े ले रहे हैं। बात समझ नहीं आ रही है भाई? अगर आपसे कोई कह दे कि ये बताओ कि जैसे, अ, थ्री बाई फोर, हम्म, और, अ, थ्री बाई फाइव और थ्री बाई सिक्स और थ्री बाई एट, ये लाइक क्यों नहीं है भाई? ऊपर तो थ्री आप कर रहे हैं, तो लाइक का मतलब क्या होता है, एक जैसा। तो एक जैसे टुकड़े आप इसमें थोड़ी कर रहे हैं, इसमें आप इसमें पूरे के टुकड़े चार कर रहे हैं, इसमें फाइव कर रहे हैं, इसमें छः कर रहे हैं, इसमें एट कर रहे हैं, और उनमें से तीन तीन टुकड़े आप ले रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए डिनोमिनेटर डिसाइड करता है कि आपने किसी होल नंबर के इक्वल टुकड़े किए कि नहीं किए। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? हाँ, उनमें से कितने लेना है वो ये डिसाइड करता है। तो हम अगर किसी fraction को कंपेयर करना चाहते हैं कि कौन बड़ा कौन छोटा, तो कैसे कंपेयर करते हैं? पहले उनको हम लाइक fraction में कन्वर्ट करते हैं। तो लाइक में क्या करना पड़ता है? डिनोमिनेटर से ध्यान रखिएगा, जिसका डिनोमिनेटर सेम हो उसको हम लाइक fraction कहते हैं। और क्यों कहते हैं समझ में आया? न्यूमरेटर सेम होने से क्यों नहीं कहते? क्योंकि न्यूमरेटर इस बात को डिसाइड नहीं करता है कि किसी नंबर के इक्वल टुकड़े किए गए, वो ये डिसाइड करता है कि उन इक्वल टुकड़ों में से कितने टुकड़े आपने लिए, ठीक है। अब हम Fractions को हम कैसे कंपेयर करते हैं, कंपैरिजन ऑफ लाइक Fractions। मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, eleven by six, seven by six, five by eleven by sixteen, eleven by sixteen, five by sixteen और सेवन बाई सिक्सटीन। अगर मैं कहूँ इसको ये लाइक fraction है या अनलाइक fraction है, तो क्या आप नाम देंगे इसको? आवाज़ नहीं आ रही है? हाँ भाई, ये लाइक fraction है, चलिए अच्छी बात है। इसमें से आपको जो अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर में, तो सबसे पहले कौन सा नंबर लिखेंगे? अच्छा, ग्रेटर वाला साइन किधर रहेगा, मुंह किधर रहेगा? हमने इसका मूल बताना बताया है आपको कि जो बड़ा उसी तरफ इसका मुंह रहता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लाइक fraction को कंपेयर कर लेंगे। अब अगर मान लिया अनलाइक fraction है, लिखिए कंपैरिजन ऑफ अनलाइक fraction, ये तो है कंपैरिजन ऑफ लाइक fraction. अब लिखिए कंपैरिजन ऑफ अनलाइक fraction. अगला है कंपैरिजन ऑफ अनलाइक fraction. मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको छोटा सा, two by three and three by four, two by three and three by four, ये लाइक है या अनलाइक है?
ये लाइक fraction है कि अनलाइक है? अनलाइक है। तो इसको कंपेयर कैसे करेंगे आप? हाँ, सबसे पहले इसको हमें ये अनलाइक होने की वजह से इसको लाइक में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो लाइक में कन्वर्ट करने के लिए डिनोमिनेटर को सेम करना पड़ता है। डिनोमिनेटर को सेम करने का तरीका क्या होता है? हाँ, तो हमको थ्री और फोर का एलसीएम निकालना पड़ेगा। एलसीएम ऑफ थ्री एंड फोर क्या होगा? एलसीएम क्या होता है? नहीं तो, तो उसका फुल फॉर्म होता है। अगर आपसे कहा जाए एलसीएम क्या चीज़ है, एलसीएम क्या चीज़ है, क्या बला, किस बला का नाम है? नहीं, हमने ये नहीं कहा। आपसे हम कहें एलसीएम क्या होता है तो आप क्या कहेंगे? तो आप कहेंगे लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। तो हम, वो तो उसका फुल फॉर्म हो गया। मैंने ये आपसे नहीं पूछा व्हाट इज एलसीएम। एलसीएम क्या होता है? लिखिए LCM is the, is the lowest common multiple. लिखिए LCM is the lowest common multiple, lowest common multiple which can be divided by the numbers, lowest common multiple which can be divided by the numbers, which can be divided by the numbers. जरा समझिएगा, which can be divided by the numbers मतलब देखो मल्टीपल का मतलब टेबल होता है ना, मल्टीपल का मतलब क्या होता है? अगर हम कहें मल्टीपल ऑफ थ्री बताइए तो क्या बोलते हैं आप? थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स एट बोलते हैं ना आप। मल्टीपल क्या होते हैं बताइए? मल्टीपल का मतलब टेबल होता है ना। हाँ, अब हमने क्या कहा, कॉमन मल्टीपल मतलब ऐसी टेबल जो थ्री, थ्री में भी आए और फोर में भी आए, नहीं समझे? अब थ्री में तो नाइन भी आता है, ट्वेल्व भी आता है और फिफ्टीन भी आता है, ट्वेंटी वन भी आता है। तो बोले वो कम से कम पहली, पहला मल्टीपल, छोटे छोटा मल्टीपल जो दोनों में आए और ये दोनों नंबर इसको डिवाइड कर सकते हैं, उसको, उसको एलसीएम कहते हैं, ठीक है। तो पहले आपने एलसीएम निकाल लिया, आवाज़ आ रही ना मेरी? अच्छा, अब आप क्या करेंगे, दोनों के जो डिनोमिनेटर हैं वो एलसीएम के इक्वल कर दो। कैसे करेंगे? फोर से मल्टीप्लाई कर दो और ये थ्री अपान फोर को थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आ गया एट अपान ट्वेल्व और ये आ गया नाइन अपान ट्वेल्व। अब बताइए कौन छोटा कौन बड़ा, तो आप कहेंगे eight upon twelve is less than nine upon twelve.
अब ये तो हमने केवल इसको कंपेयर करने के लिए किया है, बाद में इसका ओरिजिनल नाम क्या है, एट अपॉन ट्वेल्व बोले तो टू अपॉन थ्री और नाइन अपॉन ट्वेल्व बोले तो थ्री अपॉन फोर। तो ये आपका कंपेरिजन करने का तरीका होता है when two fractions are given. देखिए लिखिएगा, एक एग्जाम्पल है, compare the fractions two upon five, three upon four and one upon three and write in descending order, write in descending order, descending order. इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, इसको कंपेयर करो और डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखो। डिसेंडिंग बोले तो बड़े से छोटा। क्या आवाज़ अब आ रही ना आवाज़? हेडफोन में एक्चुअली बताया ना, बैटरी वो देते ज़रूर फुल है, लेकिन वो डिस्चार्ज होने में टाइम लगता नहीं है। चलिए कैसे करेंगे, क्या करें इसका? सबसे पहले तो ये, ये लाइक fraction है कि अनलाइक fraction है, <clears throat> क्या करें हम? पहले हम एलसीएम निकालें। एलसीएम निकालने का तरीका मालूम है ना, क्या तरीका होता है? फाइव लिखते हैं, फोर लिखते हैं, थ्री लिखते हैं, फिर हम क्या करते हैं, इनको काटना शुरू करते हैं लोएस्ट नंबर से। टू से काटना शुरू किया, टू से डिवाइड किया, फाइव डिवाइड होगा नहीं, टू टू जा फोर, थ्री होगा नहीं, फिर टू से करेंगे five comma one comma three, फिर थ्री से करेंगे five comma one comma one, फिर फाइव से करेंगे one comma one comma one, तो टू टू जा फोर, थ्री जा और फाइव जा, कितना आएगा सिक्सटी। अब आप two upon five, three upon four और वन अपान थ्री, तीनों के डिनोमिनेटर को सिक्सटी करने की कोशिश करें। तो इसमें सिक्सटी करने के लिए क्या करना पड़ेगा, नीचे ट्वेल्व से ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो नीचे सिक्सटी आएगा, ट्वेल्व फाइव ज़ार, और ऊपर ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर। इसको क्या करने के लिए क्या करना पड़ेगा, फिफ्टीन से फिफ्टीन फोर ज़ार और फिफ्टीन थ्री ज़ार, इसमें क्या करना पड़ेगा ट्वेंटी, तो ट्वेंटी बाई सिक्सटी। देखिए ये इनके बदले हुए रूप हैं लाइक में चेंज करने से, इनका ओरिजिनल नाम जो है वही याद रखेंगे आप। अब इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है, सबसे बड़ा कौन है यहाँ पर, तो आप लिखेंगे इन डिसेंडिंग ऑर्डर जब लिखेंगे तो फोर्टी फाइव बाई सिक्सटी, उससे छोटा ट्वेंटी फोर बाई सिक्सटी, उससे छोटा ट्वेंटी बाई सिक्सटी। और चूंकि ये हमने कहा कंपेयर करिए तो आपने यहाँ साइन लगा दिया, <clears throat> सही लगाया, सही है साइन, अरे हाँ, इसके साइन का हमने उल्टा लगा दिया, इसका मुंह जो है वो बड़े बड़े की तरफ होना चाहिए। अब इसका ओरिजिनल नाम क्या है थ्री बाई फोर, और इसका ओरिजिनल नाम क्या है टू बाई फाइव, और इसका है आपका वन बाई थ्री। तो ये तरीका होता है इसको लाइक fraction में कन्वर्ट करके कंपेयर करने का, ठीक है। नोट देखिए, हम बताने जा रहे हैं addition and subtraction of like fraction. Word पकड़िएगा, मैं लाइक की बात कर रहा हूं। लाइक fraction मतलब जिसका डिनोमिनेटर सेम हो। तो अगर मैंने आपसे कहा, पहला एग्जाम्पल लिया कि add one by five and three by five, one by five and three by five, तो दोनों लाइक हैं या अनलाइक हैं? लाइक हैं। तो इसको ऐड करने का तरीका क्या है, one by five plus three by five. तो क्या करेंगे, ऊपर ऊपर और नीचे नीचे ऐड कर दें। हाँ, ऊपर ऐड होता है तो ये फोर बाई फाइव है। ये लाइक fraction, ये सॉरी, ये proper fraction है या improper fraction है? तो क्या इसको mixed fraction में कन्वर्ट किया जा सकता है? नहीं। ये ध्यान रखिएगा, जब भी कोई fraction का कैलकुलेशन होगा, पहली शर्त ये है कि वो लोएस्ट टर्म में होना चाहिए, मतलब आप लोएस्ट टर्म में ही कन्वर्ट करके आंसर लिखेंगे। और दूसरा ये है कि अगर वो improper fraction है तो that should be in the mix fraction में होना चाहिए, ठीक है। एक और क्वेश्चन लिखते हैं सिंप्लीफाई करने के लिए, दूसरा एग्जाम्पल देते हैं सिंप्लीफाई इसको करना है आपका three by seventeen, three by seventeen plus five by seven, thirteen by seventeen, thirteen by seventeen plus five by seventeen minus twelve by seventeen, twelve by seventeen. इसको सिंप्लीफाई करिए, नहीं करिए, कॉपी में करिए थोड़ा सा। Practice makes a man perfect and writing makes a man exact. ये नहीं सुना होगा आपने। राइटिंग, राइटिंग, हाँ, writing makes a man exact, लिखने से एग्जैक्टनेस आती है। इसलिए कहीं भी हो रिटर्न वर्क जरूर करिएगा, क्योंकि ड्राफ्टिंग भी सही होनी चाहिए, ठीक है। नोट करिए इसको। तो ये हम बता रहे हैं addition and subtraction of like fraction. Like fraction को कैसे, बात वही है, सिंप्लीफाई मतलब एडिशन सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं हम। भाई यहाँ पर मैंने साइन नहीं लगाया था तो हमने ऐड लिख दिया था, अगर मैं साइन कर देता तो मैं क्या कहता, सिंप्लीफाई करिए। अब सिंप्लीफाई इसलिए भी क्या कि ना तो मैं यहाँ एडिशन बोल सकता हूँ, ना तो यहाँ सब्ट्रैक्शन बोल सकता हूँ, क्योंकि मिक्स वहाँ पर है, तो इसलिए हमने सिंप्लीफाई बोल दिया कि जो भी है वो करिए। नोट करिए इसको। हाँ, इसमें एक्चुअली होता यह है कि नीचे सेवनटीन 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 तीन बार है ना, तो इन सबके एलसीएम निकालते हैं। सेवनटीन का एलसीएम क्या होता है, सेवनटीन, तो ऊपर ऐसे ही एज इट इज प्लस कर दे, थर्टीन प्लस फाइव माइनस ट्वेल्व, तो thirteen plus five eighteen minus twelve upon seventeen, तो ये आएगा six upon seventeen. Improper fraction और proper fraction, it is improper और proper, ये proper है कि improper है? हाँ, जो भी आंसर आया है, हाँ तो ठीक है, नोट कर लिया। अब ये तो आपने बताया addition and subtraction of like fraction. अब बात करने जा रहे हैं अनलाइक fraction. अनलाइक तो जिनको हम पसंद नहीं करते क्वेश्चंस को, वो वाले क्वेश्चन आने जा रहे हैं, है ना, यही है ना। नहीं, नाम से यही लग रहा है कि जिन क्वेश्चंस को हम पसंद करें, आह वाह क्या मैथमेटिक्स है, वो लाइक हो गया जा करके, ठीक है। अब देखो अनलाइक हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। इसके कैलकुलेट करने के दो तरीके हम आपको बताएंगे, ठीक है। एक जो आपके स्टैंडर्ड में है वो बताएंगे और एक थोड़ा सा बड़े स्टैंडर्ड का बताएंगे, ठीक है। तो आप दोनों सीख लीजिएगा, टफ कोई नहीं है। जैसे मैंने कहा, एक एग्जाम्पल लिया और हमने कहा ऐड करिए आप four by five, four by five plus one by three plus two by five, one by three plus two by five. पहले इसको आप कैलकुलेट अपने आप करिए, फिर हम पता नहीं, देखता हूँ मैं। देखो एक तरीका ये है कि मैंने पहले एलसीएम निकाल लिया, एलसीएम निकालने का तरीका हमको मालूम है। इसके बाद क्या करते हैं, इसको लाइक fraction में कन्वर्ट करते हैं और सभी के डिनोमिनेटर्स को हम करेंगे 15 के बराबर। देखो फोर अपान फाइव है, थोड़ी गैपिंग लेकर के मैं थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूँ, प्लस वन अपान थ्री है, इसमें फाइव से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूँ, प्लस टू अपान फाइव है, इसमें थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूँ। तो ये आएगा twelve upon fifteen plus five upon fifteen plus six upon fifteen. कितना ऊपर आया है, twenty three by fifteen. It is a proper और improper? Improper है तो फिफ्टीन वन ज़ार फिफ्टीन कितना आएगा, eight upon fifteen, one whole number eight by fifteen. ये तो तरीका हो गया एक आपके लेवल का, ठीक है। थोड़ा सा इसको अपग्रेड करते हैं तो कोई तरीका जरा सावधान, क्योंकि आगे चल के आपको वही मेथड लगाना, ये नहीं लगाना है। देखो तीनों का एलसीएम कितना है, सेकेंड मेथड एलसीएम कितना निकाला आपने, फिफ्टीन। जरा तरीका देखिएगा, इसको नोट कर लिए फिर हम बताएं, इसी में लिखे दे रहे हैं या यहाँ देख लो। देखो जरा ध्यान से, एलसीएम जो लिखा है वो यहाँ लिख दीजिए, लिख दिया। अब देखो तरीका सावधान, पहला fraction क्या था, फोर बाई फाइव, इसके डिनोमिनेटर से इसको डिवाइड करो, कितने बार जाएगा, थ्री टाइम्स। जितना क्वोशेंट आया है उससे फोर का मल्टीप्लाई कर दो, वहाँ तो ट्वेल्व आ गया, नहीं आ गया, समझ में आई बात। फिर प्लस लगा दिया, इससे इसको डिवाइड करो, क्वोशेंट से ऊपर मल्टीप्लाई करो, फाइव आएगा, प्लस ये साइन लगा है, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री टू जा सिक्स। अब देखो ये आ रहा नहीं आ रहा है, तो ये तरीका एक्चुअली होता है, ठीक है। आपको ये ब-, नहीं, हमने दोनों तरीके बता दिए ना, ये भी तरीका है, ये भी तरीका है, ठीक है। इसको नोट कर लीजिएगा। अब एक और क्वेश्चन लिखिए, two by seven, three by four, five, एक मिनट लिखिए सिंप्लीफाई। सिंप्लीफाई इसलिए करते हैं कि भाई एडिशन भी है, सब्ट्रैक्शन भी है, कुछ भी हो सकता है उसमें ऑपरेशन।
सिंप्लीफाई है आपका two by seven plus three by four minus five by six. इसको सिंप्लीफाई करना है। चलिए पहले करिए। सबसे पहला काम आप जानते हैं क्या करना है आपको, हम्म, एलसीएम निकालना है। तरीका आप जानते हैं इसका, क्या आएगा आपका two into two into three into seven, eighty four इसका एलसीएम आ गया। <clears throat> ठीक है, इसके बाद एट्टी फोर को नीचे लिख देते हैं। क्या करेंगे, सेवन से डिवाइड करेंगे एट्टी फोर को, कितने टाइम जाएगा, ट्वेल्व का टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस ट्वेंटी फोर आएगा। फोर को डिवाइड करो एट्टी फोर से कितने बार जाएगा, डिवाइड कर लो ना फटाफट कॉपी में, ट्वेंटी वन। और वैसे भी देखो यहाँ हम देखें ये फोर है ना, इससे क्या डिवाइड, तो ये बचेगा ट्वेंटी वन का थ्री से मल्टीप्लाई करो भाई, जो क्वोशेंट आएगा उसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे ना, तो क्वोशेंट ट्वेंटी वन आ रहा है ना, तो थ्री से मल्टीप्लाई करो कितना है, सिक्सटी थ्री आएगा, माइनस सिक्स से डिवाइड करो, इसको सिक्स से करो कितने टाइम जाएगा, फोर्टीन, फोर्टीन टाइम्स, और फोर्टीन मल, मल्ट फाइव कितना आएगा, सेवेंटी। तो इसको कैलकुलेट करो कितना आएगा, छः और आठ, एट्टी, एट्टी नहीं चार तीन सात, सेवन और eight, eighty seven minus seventy upon eighty four कितना होगा, सेवनटीन अपान एट्टी फोर। ये improper है या proper है? क्या?